डेटम्स और प्रजेक्शन की बात करने है किस तरीके से हम ग्लोब को क्योंकि जो हमारी प्रित्वी है वो गोल है स्पेर है इसको हम चाहते हैं कि किसी तरीके से अपने दो डिमेंशन सर्फिस में लाँ पाएं इसको हम मैप बना सकें कुछ इस तरीके से बना सकें कि हम इसका इसमें computation कर सकें, इसको analyze कर सकें, Atlas जैसे आपने दिखा होगा वह एक तरीका है, हम अर्थ को कैसे represent करते हैं, यह आसान ही हैं क्योंकि जब भी आप, आप देखे, माली जी यह संत्रा है आपके बारास, उसको आप खोलिए, और उसको इस तरीके से रखने कोशिश करिए, आपको distortion मिलेगा, फिर जगल आपको चीजों का, shape का, area का, distance का, orientation का, angle का, इस सब का loss मिलेगा, लेकिन फिर भी इन सब चीजों को देखते हुए भी हमें से map करना है, तो datum और projection देखेंगे, ellipsoid, spheroid, geoid, datum, projection, coordinate system देखेंगे, ellipsoid क्या होता है, देखें, एक sphere, और sphere जो earth को represent करेगा, जिसे जो normal globe आपने teacher के table पे देखेंगे, geographic teacher के table पे, वो complete, पूरा sphere होता है, तो वो spheroid है, इस तरीके से बना होता है वो, और यू घूमता रहता है, इसे हम कहेंगे कि यह spheroid है, लेकिन earth को जब हम map करने की कोशिश करेंगे, यह model करने की कोशिश करेंगे, actual competition के लिए, तो वहाँ पर हमारा earth का यह sphere कामी करेगा, हमें ellipse चाहिए होगा, जिपसाइगे, तो एर्थ जो है, shape उसका थोड़ा elliptical है, क्योंकि इसके जो radius है वो constant नहीं है, कहीं जादा है कहीं कम है, तो इस तरीके से model होता है, ellipse oride यह spheroid कह सकते हैं, लेकिन हम इसके ellipse oride ही कहेंगे, क्योंकि यह sphere तो है नहीं, लेकिन अगर कोई आपको, GIS में या इस technology में आपको कहता है कि, spheroid यह ellipse side होता है, तो दुनों यह की synonymous नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि में जैसे बताया कि, equator पे, equator पे, यह bulge करता है, bulge बाँर बाहर की तरफ आता है, यसे किसी का पेट निकल जाता है, तो उसे हम कहते हैं bulging out, और जो pole है, यहाँ पर कम हो जाता है, यहाँ पर कम है यहाँ जादा है, जो flattening है, वो करीबन 22-21 देशनलों पांच किलोमेटर है, polar radius अगर आप देखें, और equatorial radius इंदर का difference लें, तो करीबन 21 देशनलों पांच किलोमेटर दिफरेंस आता है, ellipsoid model इसले करते हैं, कि हम चाहते हैं कि जो range बेरिंग calculation हो, large distances पे वो हम कर सकें, और हम shape को, एक smooth surface की तरह model कर सकें, तो ellipsoid, देखें, यह ellipsoid है, जो हम earth को model करते हैं, earth है, अब इसको हम नहीं कहा कि हम इस ellipsoid से model कर रहें, तो model करने का तरीका क्या होगा, और क्योंकि यह ellipsoid है, तो इसकी major axis होगी, minor axis होगी, यह semi major होगी, यह semi minor होगी, तो जो minor axis है, यह वाली, वो polar radius अगर हम इसको b मांते हैं, यह b है, यहां से यहां तक b है, यहां से यहां तक a है, तो wgs84 अगर हम ellipsoid लेते हैं, तो यह करीब इतनी मिटर आता है, 6356, 752, यानि कि कितने डिजिट हैं यहां पर, 1, 2, 3, 4, 7 डिजिट है मिटर के लिए, और इसी तरीके से हम अगर, equatorial radius a ले यह वाला, major axis तो यह आएगा, 6378, 137, यह भी 7 डिजिट ही आ रहा है, और देखें, अग difference दोर में, इसमें difference है, फ्लैटिंग को हम कैसे निकालते हैं, a minus b by a से, और inverse फ्लैटिंग हम यूज़ करते हैं, computation में बंबाया, तो यह आता है, 1 by 298.25, और आगे यह और position है, यह इस तरीके से value निकालते हैं, जो अलग-अलग अर्थ को model करने के लिए, ellipsoid हम लेते हैं, जिसमें WJC4 मैंने भी आपको दिखाया, और भी हैं, अलग-अलग जगा पे, अलग-अलग लोग अपने छेतर को, अच्छे से model करने के लिए, computational purpose के लिए, वो अपने अपने ellipsoid लेते हैं, यह अलग-अलग उनके, semi-mejor axis हैं और flattening है, तो हमको major axis और flattening से ही काम चल जाएगा, हमें minor की ज़र्द भी परती है, यह उसको use करके ही flattening आयो हुई है, तो यह values हैं, अब ज़रा ध्यान से देखिएगा, यह अर्थ है हमारा, जो आप green में देख रहे हैं, यह actual topographic surface है, यह आपका ellipsoid का surface है, जो red में है, यह proper ellipsoid दिखा रहे हैं, यह ellipsoid तो continuous रहेगा, और उसके बाद यह geoid surface है, यह जो अर्थ का mass के हिसाब से चलेंगे, यह तो gravitational है, यह center, जो gravity mass वाली होती है, उसके इसाब से geoid का surface है, तो geoid, ellipsoid, और एक तरीके से actual surface, इस तरीके से vary करता है, और हम अगर किसी point को, किसी जगा को, model करना चाहें, तो हम उस जगा के लिए datum लेते हैं, तो अगर हमको किसी जगा को, कि यहाँ पर जब ellipsoid है, इसमें तो earth के undulations लेएंगी नहीं है, लेकिन datum मतलब यह होता है, कि हमने earth के undulations, या actual surface को, model किया हुआ है, तो datum वो होता है, जो हम model करते हैं, इसमें यह भी mathematical, आपको values दिता है, datum, जो आपने choose किया है, एक particular area के लिए, जगा के लिए, जैसे WGS84 का भी datum है, the world geodetic system, यह भी पुरे earth को model करता है, ऐसी आप अपने चेतर के लिए, अपने continent के लिए, अपने country के लिए, कर सकते हैं, लेकिन यह अलड़ी किये गए है, अपरिकली सब कुछ calculated है, तो geoid का मतलब यह होता है, कि यह true 3D shape है earth का, जो mean sea level से, continuously extended है, continents के across, और यह approximate करता है mean sea level को, यह तो एक चेतर अर्थ surface है, ग्रीन वाला, यह आपको geoid है, यह true 3D shape है earth का, और यह mean sea level से लिए अगया है, यह mean sea level को approximate करता है, आपको geoid की height देगा, पूरे earth के लिए, अगर मैं उसी geoid की बात करूँ, WGS 84 geoid की, तो यह इसकी height variations है, अलग-अलग जगा क्या-क्या height देए है, तो datum क्या है, एक mathematical model है, जो ellipsoid के shape को describe करता है, तो ध्यान रखेगा, किसी भी ellipsoid के लिए, shape बहुत आउशक है, तो आप ध्यान दीजएगा, आपको ellipsoid के लिए, एक datum चाहिए, वो datum ellipsoid के shape को describe करेगा, so you need a datum first, then you can describe the shape of the ellipsoid, और इसे हम एक तरीके से reference mapping surface मान सकते हैं, और यह shape और size earth का, साथ में origin और orientation, coordinate system का, यह define करेगा datum, और अलग-अलग हमारे पास datums है, और datum जो है, वो basis है, coordinate system का, आँ दीजेगा, datum ही basis है, coordinate system का, और बहुत सारे आपको datum मिल रहे हैं, अगर आप datum गलत ले लेते हैं, तो बहुत आपको error आएगा, 100 of meters का error आएगा, तो अगर आप मान लिजेए कि आपने datum, इनने से कोई लिया, यह North American datum है, यह worldwide use हो रहा है, WJC4, तो datum होगा, datum के बाद आप spheroid होगा, याने datum, उस area के लिए, जो उस area के shape को model करेगा, उसके बाद spheroid होगा, जो actual sphere होगा, और यह datum, इसके coordinate systems को define करके, spheroid, spheroid के computation करेगा, तो you need data always for a spheroid, यह सब लग लग, आपके आप स्वेलेबल है, जैसे GPS किस पे based है, WJC4 system पे, जैसे GRS आप देख रहे हैं, 1980 WJC4, यह Earth के shape को define करते हैं, आप, जो center of Mars है Earth का, उसको ध्यान में रखते हैं, यह triangulation से, जो perspective है, outside perspective, इसको model करते हैं, अब projection का मतलब समझेगा, कि अगर आपको curved surface से, flat surface पे ले जाना है, तो आपको project करना पड़ेगा, तो, जैसे मैंने आपको starting में बताया था, कि जब भी आप projection लेंगे, तो आपको distortion मिलेगा, चीज़े preserve नहीं होगी, और जो चीज़ प्रिज़र्ब नहीं हो पाती है, distance है, direction है, scale है, area, shape, लेकिन कुछ ऐसे projections है, जिसमें distance preserve होता है, कुछ ऐसे हैं जिसमें direction है, इस तरीके से, किसी-किसी में कोई-कोई चीज़े, आपकी preserve हो जाती है, उससाब से आपको projection choose करना है, और देना है, फिर इपन करता है आपका काम क्या है, आपको distance measure करना है, आपको किसी जगह का shape measure करना है, या उस पे ध्यान देना है, तो आपको यह देखना है कि कौन सा parameter आपकी लिए important है, और projection, यह अलग-अलग datum के साथ use कर सकते हैं, क्योंकि पहले तो आपको earth को model करना है, तो सबसे पहले हम datum लेंगे, उस datum के हिसाब से हम ellipsoid define करेंगे, उस ellipsoid के हिसाब से फिर हम projection करेंगे, यह अलग-अलग datum, फिर आपका ellipsoid और उसके बाद projection होगा, तो आप देखिए, एक earth को हम कैसे project करते हैं, तो तीन तरीके हो सकते हैं इसके, mainly, आप मानते हैं कि earth की surface में के अंदर, मतलब जीकों, center पे एक light source रखा हुआ है, और उसके उपर हम ऐसे planner surface रख सकते हैं, जीकों रख सकते हैं, जीसे जो बढ़ड़े के समय आप सर पे टोपी बंगते हैं, वैसा cone, या फिर जिसमें ice cream खाते हैं, cone ice cream, या cylinder, तो ऐसे करके आप रख सकते हैं, और यहां से हमारी light जब जाएगी इस पे, तो माली जीज़े यह आपकी latitude है, यह longitude है, यह latitude है, जिन्हें हम parallels भी कहते हैं, और longitude जिन्हें हम meridians भी कहते हैं, तो prime meridian भी हमारे पास जो ग्रेनिस से जाता है, equator जो है center से जाता है, तो इसको हम standard parallel करते हैं, बाकि सबको parallel करते हैं, तो यह जो आपके पास अलगलग pain है, जब यह light जब इन पे टकराएगी, और जब यह project हो जाएगे, जो यह आप देख रहे हैं इस पे, माली जो मैंने यह एक equator मनाया, अब जब यह इसको project होगी, तो इस पे ऐसे तरीक से project हो सकती है, इसको काट के खोल देंगे, इनको काट के खोल देंगे, फिर देखेंगे कि किस तरीके से यह projected line आ रही है, इसे ही projection कहते है, तो इसके लावा जैसे हम अभी देखा, तीन टाग के projection जिसे हम कह रहे हैं, planner कह रहे हैं, जिसे हम azimuthal भी कहते हैं, conic projection है, cylindrical projection है, इसके लावा हमने पास projection है, जैसे pseudo cylindrical है, un-projected है, यानि कि आपने project नहीं किया है, circular ही रखा है, वन्तब अर्थ को spherical ही रखा है, और latitude, longitude से हम define करने हैं, जैसे हम GCS करते हैं, geographical coordinate system, और हम जब planner की बारे हम बात करते हैं, जैसे हमने, जो planner, azimuthal, cylindrical और conical लिया, वो हम PCS, projected coordinate system की बात करने हैं, तो कितने सारे projections हैं हमारे पास, अब देखिए, जैसे यह cylindrical है, अब यह cylindrical क्या है, यह tangent पे touch कर सकता है, यह अंदर भी काट सकता है, तो इसको हम secant कहते हैं, इसको हम tangent कहते हैं, तो cylindrical यह पूरे world के लिए use हो सकता है, जिसमे parallel और यह parallels है, जिसमें latitude कहरें, और longitude, जिसमें हम meridians कहरें, यह दोनों इसपे project होंगी, और यह straight line की तरह होती है, जैसी यह देखिया, cylindrical projection में यह line है बन जाएंगी, अगर कोई छोटा area लेंगे, तो उसमें shape और angle आपको preserve मिलेगा, around 7.5 quad पे, जिसमें 5.5 degree की बात कर रहा हूं है, और अगर distance है, वो कि और equator पे आपको सही मिला है, क्योंकि यहीं को tangent touch कर रही है, आपका जो cylinder है, वो touch करता है, इसलिए आपको distance equator पे true लेगी, conical projection की जहां तक बात है, conical touch भी कर सकता है, ऐसे अंदर की तरफ की दोज़ेगा काट सकता है, तो इसको conical projection surface कहते हैं, इसको second conical projection कहते हैं, और यह एक area को, एक hemisphere को अरब से define कर सकता है, इसलिए हम polyconic use करते हैं, polyconic, एक से ज़्यादा phone, ताकि हम पूरे earth को address कर सकते हैं, जो east-west extent है, उनके लिए यह polyconic use होगा है, और हमारी देश में इंदुस्तान में, पहले polyconic की use करते थे, अब हम लोग shift खासों के सर्वेख रिटे की बात करते हैं, अब हम shift होगे हैं WGS 84 पे, पहले हम polyconic की use करते थे, जो हमारा Everest ellipsoid हम use करते थे, लेकिन आब हम surrender पे आ गए हैं, अगर हम polyconic को खोलेंगे, तो कुछ इस तरीके से हमारी जो parallels or meridian, latitude, elongated दिखाई देगी, इसमें अलग-अलग आपको maps मिल सकते हैं, और जैसे यह second to standard parallel है, इस यह scale और distance में distort हो जाता है, जो standard parallel से उसको छोड़के, जहाँ पर एक touch कर रहा है, area proportional होते हैं एक दूसरे के, और directions true है limited area पर, ऐसे planner लेंगे किसी एक plane के हिसाब से, जिसे हम orthographic भी कहते हैं, तो planner अगर आपका projection surface है, और उसमें आप orthographic projection से लेंगे, तो air route वगरे के लिए इस्तिमाल होता है, distance center से true होता है इसमें, और लेकिन जैसे center से दूर जाएंगे, तो आपको distance में distortion भी लेगा, जैसे मैंने बता है orthographic, यहाँ पर उपर रख दीजे, lambert भी है orthographic projection, तो orthographic में यह perspective views है, hemisphere के, area और ship distort होता है, distance true है, equator और parallel के लाउंग, lambert यह वाला लेंगे, यह orthographic यह वाला है, अगर आप lambert लेंगे, तो यह equal area के लिए है, और area, जो है proportion के हिसाब से true रहता है, center point पे के लापको, जो direction है मिलेंगे, लेकिन scale जैसे आप center से दूर जाएंगे, वो degrees होता है, यह आपका pseudo cylindrical है, वर्ल को map करने के लिए, और जो straight और parallel attitude lines है, वो equally spaced होती है, इस इसाब से, यह standard parallel 40-44 और 40-44 south और north तक ही, true होती है इसमें, एक Robinson है, Robinson projection यह compromise है, conformity, equivalence और equidistance के बीच में, आपको यह तिनों मिल जाएगा इसमें, तो mathematical relationship की बात करें कि, conformity है, equivalence है, जो आपके है, 90 degree पे intersect करेंगी, shape और angle preserve होता है, last के mapping के लिए यूज़ कर सकते है, conformity है, यह marketer है, lambert conformal comic है, equivalence अगर के बात करें, तो जो map के area है, वो proportional होते है, shape distort होता है इसमें, अगर आप कोई एक population density, or capital income दिखाना चाहते हैं, कोई distribution दिखाना चाहते है, geographic phenomenon का, तो आप equivalence वाले projection यूज़ कर सकते हैं, जैसे albert sconic equal area है, equal area है, देखिए नाम इसमें equal area होगा आपका, जैसे conformal है यह नाम बता रहा है कि, conformal है तो इस तरीके साथ यूज़ कर सकते हैं, equidistance की बात करें तो scale preserve होगा, parallel जो equally equidistancely spaced होगे, जैसे bearing और distance आपको निकलना है, किसी छोटे area का, तो उसके लिए up-york कर सकते हैं, angular distortion होता है थोड़ा सा, लेकिन conformality और equivalence की वीच में अच्छा compromise है, जैसे equidistance distant है, अपोनिक है, equidistance azimuthal है, अगर आप देखें, अगर आप मर्केटर, Lambert, Conformal, Connick, और Unprojected जैसे GCS फाम में अगरे एक बिस्टिक पर रख दें, तो कितना distortion आख रख रहे हैं, यह लाल, हरा और नीला, तीन आपको अलग-अलग एक बिस्टिक आपर सुपर इंपर दिख रहे हैं, तो कि इसमें आपको distortion दिखता है, projection और datum यह दोनों link है, जो datum है यह reference है, जैसा रहा था पर datum के website with projection, datum reference है इस projection का, कि आप projection कहां से लेंगे, तो उस datum की साफ से लेंगे, इसी तरीके से आप देखेगा कि overlaying अच्छे सुनी चाहिए, और आपको error जरूर मिलेगा, तो उनों का अच्छे से, मतब आपका projection और datum ऐसा होना चाहिए, कि आपको कुछ error ना मिले, you know, you cannot have different, a projection with different datums, that will give you error, content system की बात करें तो, यह 3D space है, यह measurement, distance measurement of area के लिए यूज होता है, global and local system में हम इसे divide कर सकते हैं, आपका reference plane है, तो spheroid या spherical coordinate latitude, latitude, longitude में यह angles होते हैं, degree, minute second या decimate degree में निकल के आते हैं, जो latitude longitude होता है, वो होता ही angle ही होते हैं, और जो distances हैं, जो latitude के बेच्वी हो, आपको fairly constant बिलते हैं, जैसे आप equator की बात करें, तो यहां पर आपको कितना मिलता है, 111 degree, एक longitude पे, जो meridian के distance पे, आपको 111 km का distance मिलेगा, अगर आप कह सकते हैं कि मैं 1 degree चल गया तो 111 km चल गया, और अगर आप 80 degree North पे बात करते हैं, तो आपको 19 km का difference मिलेगा है, पैनी हो जाते हैं, UTM की बात करें, ग्लोबल सिस्टम है, 80 degree South से लेकर, 84 North तक जाता है, और UTM में zones में डिवाइड किया गया, और unit meters में हैं, यह दिखिए UTM है, UTM के zones दिख रहे हैं, 0 से लेकर 60 तक, 16 to 6 करें तो आपको 360 मिलेगा, 360 degree आपको पूरा coverage अरतका है, यह अलगा है, UTM के zone descriptors है, x से लेकर c, i और o इसमें नहीं मिलेंगे आपको, क्योंकि यह 1 और 0 के साथ, तो i और o को purposefully हाँ से अठा दिया गया है, एक अगर मैं यहां से strip उठाऊँ, तो यह इस तरीके से दिखती है, यह जोन में आपको देखे, false easting और false northing डालेंगे यह, ताकि आपको जो numbers हैं, वह computation है क्योंकि बहुत बड़ बड़े distances हैं, वह आपको negative में नाविए, false easting और false northing डालेंगे, यह इसलिए आपको यह number बहुत बड़ बड़े मिलता है, easting और northing, easting आपको पहले जोन लिखा जाता है इसके लिए, zone यह कोई भी हो सकता है, अब zone क्या है कि n और north भी हो सकता है, और south भी हो सकता है, तो अगर आप जैसे यहां पर है और इस जगह पे हैं, जैसे मैं यह 14 zone लिलता हूँ, अगर आप इस जगह पे हैं, तो आप n कहलाएंगे, जैसे 14n कहलाएंगे, अगर नीचे हैं इसके नीचे तो 14s लिखना होगा, फिर उसके पाद आप इस जगह पे हैं, तो यहां से distance आपका, अच्छा हर एक zone का अपना अलग center meridian होता है, equator के हिसाब से, यहां से distance compute होता है, तो इस distance यहां जा रहे हैं, यहां जा रहे हैं, यहां जा रहे हैं, किस जगह पे हैं आप, तो इस coordinate reference system से आपको value बिलती है, और इस point को कुछ value दी गई है, जो मैं यहां बताना चाहरा हूं आपको, false isting, false northing, इस्टिंग जो है वो 6 डिजिट में आती है, नौर्धिंग जो है 7 डिजिट में आती है, पहले हम इस्टिंग लिखते हैं, फिर हम नौर्थिंग लिखते हैं, तो आपको इस तरी कैसे मिलेगा तो इसे हम UTM coordinate करेंगे, तो अगर आप data में या projection लेना चाहते हैं, तो इस तरी कैसे आप data mode projection को जानेंगे, देखें जो datum coordinate system projection इसमें अंतर है, और अगर correct data mode coordinate system projection लेते हैं, तो आपका special data set आपका अच्छा बन सकता है, अच्छा आप decide कर सकते हैं, तो यह मैंने कोशिश कि आपको बताने की projection datum, और क्या इसमें distortion हो सकते हैं, अच्छा अच्छा आपको यूस करना है और समने अंतर जाएं, बहुत शुक्रिया बहुत मैं आपकाने हो सकते हैं